ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है इस YouTube channel में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं 19, 20, 21 और 22 जनवरी के महाराशिफल के बारे में कि इन दिनों में आपका व्यापार कैसा रहेगा, आपका करियर कैसा रहेगा, आपका घर परिवार कैसा रहेगा और आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी भी हम आपको देंगे। इसके साथ ही आपको एक विशेष उपाय भी बताएंगे जिससे आपका दिन और भी बेहतर और अच्छा हो सके। दोस्तों, वीडियो आगे शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और साथ में नोटिफिकेशन की बेल को भी दबाएं जिससे आप तक हमारी नई नई वीडियो पहुंच सके। चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं कैसे रहेंगे भगवान बजरंगबली के आशीर्वाद से ये चार महत्वपूर्ण दिन। दोस्तों, आपको कैरियर में इस समय में रफ्तार दिखाई देगी। व्यापारी जातकों को भी बिजनेस को विस्तार देने का मौका मिलेगा। आर्थिक जीवन में आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे। हालांकि कुछ खर्चे भी होंगे। किसी नए बिजनेस से अधिक सफलता मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। कैरियर में आपको अनुकूल फल प्राप्त होंगे। व्यापार कर रहे जातकों को किसी गुप्त स्रोत से धन लाभ होगा। जी हाँ दोस्तों, उनके लिए यह समय अच्छा रहेगा। जो जातक पार्टनरशिप में बिजनेस कर रहे हैं, सभी कार्य समय पर पूरे होंगे। आज खर्चों के बावजूद धन की कोई कमी नहीं रहेगी। आज रुका हुआ फंसा हुआ धन आपको वापस मिलने के योग रहेंगे। आज कैरियर में रफ्तार पकड़ने का अवसर प्राप्त होगा। जीवन में तरक्की और पदोन्नति संभव है। व्यापारी जातकों के लिए यह समय निवेश के लिए बेहद सफल रहने वाला है। आप अपनी मेहनत के दम पर परेशानी का हल निकालने में आज कामयाब रहेंगे। कोई बड़ा लेन देन करते समय आप विशेष सावधानी बरतें। नौकरी पेशा जातकों को पदोन्नति और प्रगति का लाभ संभव है। जी हाँ दोस्तों, आज कार्य क्षेत्र में प्रदर्शन करने का मौका भी आपको मिलेगा। पारिवारिक जीवन बेहद अच्छा रहेगा। जीवन साथी के साथ रिश्ता बेहतर रहेगा। इसके साथ साथ पारिवारिक जीवन में सुख बना रहेगा। संतान पक्ष को भी पढ़ाई में बेहतर प्रदर्शन करने के मौके मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, छात्रों को शिक्षा में कामयाबी मिलेगी। विदेश जाकर शिक्षा प्राप्त करने का अवसर भी प्राप्त होगा। आज छोटे भाई बहन आपका सहयोग करते नजर आएंगे। दोस्तों, विद्यार्थी अपना बेहतर प्रदर्शन करने में सफल रहेंगे। छात्रों को अधिक सफलता पाने के लिए और अधिक प्रयास करने होंगे। जीवन साथी की मदद से कार्य क्षेत्र में आपको कोई बड़ा लाभ हो सकता है। आपका जीवन साथी आपका हर कार्य में पूरा पूरा सपोर्ट करेंगे और सहयोग भी करेंगे। यदि आप किसी से प्रेम करते हैं तो प्रेमी के साथ मिलकर कोई बड़ा निर्णय आज आप ले सकते हैं। लव मैरिज के भी योग रहेंगे। स्वास्थ्य के लिए समय उत्तम रहेगा। स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। हालांकि स्वास्थ्य के लिहाज से आपको सावधानी बरतनी होगी।
आज आपके साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी। आपकी मुलाकात किसी खास शख्स से भी हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, आपको अपनी मेहनत और प्रयासों में सफलता अवश्य मिलेगी। यह समय आपके लिए भविष्य की योजनाओं को अंजाम देने के लिए सबसे अच्छा समय रहेगा। आपको अपना व्यवहार सहयोगात्मक और सकारात्मक रखना होगा। दोस्तों, आज आपके लिए क्या नेगेटिव रहेगा? दिन की शुरुआत आज कुछ परेशानियों के साथ शुरू होगी। जी हाँ दोस्तों, आज आपको आर्थिक समस्याओं से जूझना पड़ सकता है। आज कामकाज में बाधाएं आने से मानसिक चिंता और आर्थिक कष्ट भी संभव है। विरोधी पक्ष आपकी प्रतिष्ठा पर सवाल खड़े करने की कोशिश करेगा। जी हाँ दोस्तों, कार्य क्षेत्र में सीनियर्स की उपेक्षा करना आपके लिए उपयुक्त नहीं होगा। भूमि, भवन आदि का क्रय विक्रय करने से पहले किसी वरिष्ठ की सलाह मशवरा लेना ना भूलें। जी हाँ दोस्तों, धन के लेन देन में विशेष सावधानी रखें, विशेषकर शनिवार और मंगलवार के दिन उधार देने से बचें। आज आप अपने मन को नियंत्रण में रखें। अगर आप वाहन चला रहे हैं तो वाहन पर भी नियंत्रण रखने की जरूरत होगी, अन्यथा की गई गलती का बड़ा खामियाजा आपको उठाना पड़ सकता है। अस्पताल के चक्कर भी लगाने पड़ सकते हैं। इससे मानसिक और शारीरिक परेशानी बढ़ जाएगी और अनावश्यक धन खर्च बढ़ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, छात्रों और युवाओं में पढ़ाई में कुछ बाधाएं आ सकती हैं। कोई भी निर्णय लेने से पहले अपने किसी शुभचिंतक या बड़े बुजुर्ग की राय लेना ना भूलें। कार्यस्थल पर अपने सहयोगियों से सावधान रहें, सतर्क रहें। किसी काग, किसी भी कागजात पर पूरी जांच पड़ताल करके ही साइन करें, वरना आपके साथ धोखा भी हो सकता है। हालांकि आपके विरोधी आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे, फिर भी आप उनसे सतर्क रहें। दोस्तों, आज आप अपनी हैसियत से ज्यादा बड़ा वादा किसी से ना करें, अन्यथा पूरा न होने पर आप लोगों की हंसी का पात्र बन जाएंगे। जीवन साथी के स्वास्थ्य का ख्याल रखें। प्रेम संबंधों में सोच समझकर ही कदम बढ़ाएं, अन्यथा आपका अपमान भी हो सकता है। आज आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी? अगर आपने समय रहते अपने प्यार का इजहार नहीं किया तो संभव है कि आप जिसे पसंद करते हैं वह किसी और का हो जाए। जी हाँ दोस्तों, उस वक्त आपके पास पछतावे के अलावा कुछ नहीं बचेगा। आपको अपनी लव लाइफ में बहुत संभल कर चलना होगा। लव बर्ड्स के लिए यह समय बहुत ही शानदार साबित होने वाला है। आपके प्यार और संबंधों में घनिष्ठता आएगी। आज आपके पुराने दोस्तों में फिर से मुलाकात होगी। यहां तक कि जिनका ब्रेकअप हो चुका है उनके लिए भी यह समय शुभ रहेगा। जी हाँ दोस्तों, आप और आपके पार्टनर के बीच में आपसी सूझबूझ भी बढ़ सकती है। आप अपने लव पार्टनर के साथ अधिक से अधिक समय व्यतीत करें ताकि आप दोनों को एक दूसरे को समझने में आसानी हो सके। अगर आप किसी को पसंद करते हैं तो अब प्यार का इजहार करने के लिए परफेक्ट टाइम हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, आपको अपनी लव लाइफ में काफी सावधान रहने की आवश्यकता है। इस वक्त आपकी लव लाइफ में कुछ रुकावटें भी आ सकती हैं। आपकी कुंडली बता रही है अब आपकी लव लाइफ में चमक आएगी। आपको अपनी लव लाइफ में कुछ जोखिम भी उठाने पड़ सकते हैं। अगर आप धैर्य बनाकर रखते हैं तो अब आपकी लव लाइफ में चमत्कार होंगे।
आपका घर परिवार कैसा रहेगा? आज आपका घर परिवार काफी हद तक सुचारू रूप से चलेगा। यदि आप किसी काम के सिलसिले में अभी तक परिवार से दूर रह रहे थे तो अब आप अपने घर वापस लौट पाएंगे और अपने परिजनों के साथ भी कुछ समय बिताने की संभावना बन रही है। परिवार के बुजुर्गों से आपके संबंध अच्छे बने रहेंगे। जी हाँ दोस्तों, यह समय पारिवारिक जीवन के लिए काफी अनुकूल रहने वाला है। पारिवारिक सदस्यों में आपसी सामंजस्य बढ़ेगा। आपके परिवार की समाज में अच्छी प्रतिष्ठा बढ़ेगी, मान सम्मान बढ़ेगा और पारिवारिक माहौल सौहार्दपूर्ण बना रहेगा। आपको अपने पारिवारिक जीवन में तालमेल बिठाकर चलना होगा। आप अपने परिवार में शांति और सद्भावना लाने के सभी प्रयास करेंगे और आपको परिवार के साथ साथ मिलकर आगे बढ़ना होगा। आप काफी हद तक परेशानी और समस्याओं से छुटकारा भी इस समय पा सकते हैं। यदि आपका जीवन साथी कामकाजी है तो उसे अपने कार्य क्षेत्र में सफलता मिल सकती है। परिस्थितियां काफी हद तक सुगम हो जाएंगी और आपकी दाम्पत्य जीवन में मधुरता और मजबूती आती चली जाएगी। दोस्तों, आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा? आज आप ऊर्जा से भरे रहेंगे और अपने सभी कार्यों को दक्षता के साथ पूरा कर लेंगे। हालांकि आपको स्वास्थ्य से जुड़ी परेशानियों से दो चार होना भी पड़ सकता है, जैसे कि जोड़ों में दर्द, सिर दर्द जैसी समस्याओं से परेशान हो सकते हैं। आप अपने स्वास्थ्य को लेकर बिल्कुल भी लापरवाही ना बरतें। यदि कोई बीमारी बड़ा रूप ले लेती है तो तुरंत आपको किसी अच्छे डॉक्टर से सलाह लेने की आवश्यकता होगी। योगाभ्यास आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप योग और प्राणायाम को अपनी दिनचर्या में शामिल करते हैं तो स्वास्थ्य के लिहाज से आप अच्छे रह सकते हैं और अच्छे स्वास्थ्य के बल पर आप अपने परिवार का खूब ख्याल रखेंगे। स्वास्थ्य के लिहाज से यह समय आपके लिए मिला जुला रहेगा। दोस्तों, ऐसे में अब यदि आपको अपने जीवन में बहुत ज़्यादा और आर्थिक परेशानी और आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ रहा है तो आप ये कुछ सरल उपाय अवश्य आजमाएं। 21 या 11 मंगलवार को व्रत रखें, उपवास रखें और हर मंगलवार को वानरों को अपनी इच्छा अनुसार भोजन कराएं और हनुमान मंदिर में भगवान हनुमान की मूर्ति के सामने बैठकर जितनी बार हो सके हनुमान चालीसा का पाठ करें और साथ ही हनुमान संकट मोचन का भी पाठ करें। ऐसा करने से आपकी सभी परेशानियां भगवान बजरंगबली अवश्य दूर करेंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों को शेयर करें और वीडियो को लाइक करें और साथ में सच्चे मन से कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली अवश्य लिखें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ और मंगलमय हो।